वेल्कम अगेंग विसी तत्रिव आज हम बनाएंगे श्रेश बस्तर पार्ट टू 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 हमने जो पहले श्रेश बस्तर बनाए था वो घुमाते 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 रुप जाता था तो लोगों का स्ट्रेश तो और बढ़ सकते हैं तो इसलिए आज हम करेंगे इन्फाइनेट, मुविंग, स्ट्रेश, बस्तर सो वाट आर यू बेटिंग फॉर ? लेट्स स्टाट टा वीडियो आज हम भी उस करेंगे सेम साइज के आर्ट स्क्वेर पेपर्स अप कलर फूल भी यूज कर सकते हो आणें आप है चार कलर लिया है है सबसब पहले पेपर लिजेए और उसेरे ट्रेञंडल हो डहरेопर करके तैटिली करीज किजीए इसे यू अदॉन किजिए इस करा से इसे यू आधि कर लिजिए फिर इस point को center point के साथ align करें के fold कीजिए स्हीं 4 साइट से कर लीजिए इस तरह अभी से open कर लीजिए फिर इस point को इस point के साथ align करके पीछे की साइट से fold कीजिए और tightly crease कर लीजिए ऐसे अब इसे ओपन कर लीजिए फिर इस एज को इस लाइन के साथ ओलाइन करके फोल्ड कीजिए फिर इस एज को इस लाइन के साथ ओलाइन करके फोल्ड कीजिए ऐसे अब इसे ओपन कर लीजिए अब इसे उल्टा कर लीजिए फिर इस पॉइंट को दबा दीजिए जिससे ये पाचो पॉइंट उपर है फिर इन दोर पॉइंट को मैच कीजिए जिससे हमें एक स्टार मिलेगा इस स्टार को बन करके ट्रैंगल कीजिए उस ट्रैंगल को थोड़ा से ओपन करके इस तरह से फोल्ड कीजिए सेंप सारी साइट से कर लीजे ऐसे आठों पेपर के साथ कर लीजे एसे मैंने सारी फुल्ड कर लिए अबिधिशा इन फुल्ड़ को उपन कीजिए अब सब उपन करने के बार लीजे फिर दूसरा पेपर लेके पहले प्रेपर के इस पार्ट में दूसरे पेपर इस पार्ट को डालिए और फिक्स कर दीजिए अर अब अब तिसरा पेपर लीजिए उसके इस पार्ट को इस पार्ट में डालिए ऐसे उसे सारी पेपरे डालिजिए उसके बार ही ऐसे दिखेगा अब सारी पेपर्स को फसा लीजिए ऐसे मैंने सारे पार्ट्स लगा लिए अब इसे राउंड कीजिए फिर इस वाले पार्ट को इस पार्ट में डालके टाइट ली क्रीज कर लीजिए ऐसे और बन गए हमारा श्रेस बस्टर तो दोस्तो ये था मेरा अच्छ का वीडियो अगर आपको मेरा वीडियो पस्तर ना है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब और हाँ बेल आइकन दो दबाना ना भूलिए थैंक यू